उश्ट्रासन इसके लिए सबसे पहले आप आहिस्ता से घुटनों के बल खड़े हो जाएं अब अपने दोदों हाथों को कमर पर इस प्रकार रखें कि आपकी उंगलियां जमीन की ओर हो ध्यान रखें कि आपकी कोहनी एवं कंधे समानांतर हो और आपकी जांगी जमीन से बराबर 90 डिगरी पर हो अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपनी वीड के निचले हिस्से की ओर से पीछे की ओर जुके सर को इतना जुकाएं कि आपको आपकी गर्दन की मानस्पेशियों पर खिचाओ महसूस हो इस आसन को अर्द उस्ट्राशन कहते हैं अब हम अर्द उस्ट्राशन से उस्ट्राशन की ओर बढ़ेंगे जिसके लिए धीरे धीरे सांस बाहर छोड़ते हुए ताहिने हाथ से ताहिनी एडी और बाए हाथ से बाई एडी को पकड़े ठ्यान रखे कि पीछे जुकते समय गर्दन को जटका ना लगे सामान्य रूप से सांस लें और छोड़े इस थिती में 10 से 30 सेकंड तक रहें उस्ट्राशन से पीट और गर्दन की मांस पेशिया मजबूत होती है ये आसन सर और सीने में रक्त संचार को बेहतर बनाता है इस आसन को करने से द्रिष्टी में सुधार होता है ये पेट और पूलों की चर्वी खटाने में मदद करता है यदि आपको हरनिया, चक्कर या गठिया की शिकायत हो तो ये आसन ना करे रिदय रोग और उच्चर अक्तचाप के रोगी ये आसन ना करें अगर आपके पेट में चोट लगी हो या आप गर्ववती हो तो भी ये आसन ना करें 10 से 30 सेकेंड इस आसन में रहने के बाद अब आप एक लंबी गहरी सांस है और धीरे से अपनी गर्दन को सामान्य करते हुए अपनी कमर को सीधा करें और वापस अपनी एडियों पर बैठते हुए वजरासन की स्तिती में आ जाएं और अब वजरासन में हैं सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें उष्ट्रासन को नियमित रूप से करने पर आप कब्स जो की शरीर के कई अन्य रोगों का कारण होता है उससे हमेशा के लिए छुटकारा पाकर एक स्वस्त जीवन व्यतीत कर सकते हैं